Hello Friends, हम लोग यहाँ पर घटना चक्र से एक नई सीरीज स्टार्ट किए हैं और ये भारतकाभूगोल यानी कि geographyofindia, इसके विभिन्न टॉपिक को हम लोग एक छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं। ठीक है, तो हम लोग आज देखेंगे दूरस्थ बिंदु, यानी कि भारत के संदर्भ में यदि दूरस्थ बिंदु की बात की जाए तो इसमें जितने भी शॉर्ट नोट्स होगा उन नोट्स के बारे में भी देखेंगे और साथ ही साथ हम लोग क्या देखेंगे कि इससे इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी प्रश्न पूछा गया है अब तक विभिन्न पीसीएस एग्जाम में या और अन्य एग्जाम में, ठीक है, उन तमाम प्रश्नों को भी हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं नोट्स। जैसे इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से भारत में सर्वाधिक पूर्वी राज्य अरुणाचल प्रदेश, पश्चिमी राज्य गुजरात, उत्तरी राज्य हिमाचल प्रदेश एवं दक्षिणी राज्य तमिलनाडु है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सबसे पूर्वी राज्य क्या है? अरुणाचल प्रदेश है। सबसे पश्चिमी राज्य की बात यदि की जाए तो गुजरात है। सबसे उत्तरी राज्य की बात की जाए तो हिमाचल प्रदेश और दक्षिणी राज्य ये आपका तमिलनाडु है। राज्यों में केंद्रशासित प्रदेशों में सर्वाधिक उत्तरी भाग में लद्दाख है। सर्वाधिक उत्तरी भाग में कौन है? लद्दाख है। और दक्षिणी भाग में अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। आप इसको बढ़िया से याद रख लीजिएगा। ठीक है, भारत के इतने बृहद क्षेत्रफल के चार बिंदु को आप जरूर याद रखिएगा। ये सुदूरस्थ जो चार बिंदु है ये बराबर परीक्षा में पूछा जाता है, आप इसको जरूर याद रख लीजिएगा। ठीक है, जैसे देखिएगा सुदूर सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु यानी कि Southernmostpoint जो है ये आपका indirapoint है। ठीक है, ये क्या है? indirapoint है। और ये indirapoint कहाँ है? Greatnikobar अथवा बड़ा निकोबार द्वीप में है। और भारत के मुख्य भूमि पर दक्षिणतम बिंदु की बात यदि की जाए तो ये आपका kanyakumari है। और ये कहाँ है? तो ये तमिलनाडु के अंदर है। इसको हम लोग मैप में भी देखेंगे। और सुदूरस्थ उत्तरी बिंदु की बात यदि किया जाए तो ये सियाचिन ग्लेशियर के निकट indiracol, ये दरोगा वाला एग्जाम में अभी पूछा गया था। indiracol कहाँ है आपको ये भी पूछा जा सकता है। ये लद्दाख के अंदर है। कौन सा ग्लेशियर के नज़दीक है? तो सियाचिन ग्लेशियर के नज़दीक है। ठीक है, अब देखिएगा कि इसमें इसको हम लोग मैप में एक बार देख लेते हैं। जैसे देखिएगा कि यहाँ पर देखिए सबसे उत्तरतम बिंदु की बात यदि की जाए तो ये indiracol है। ये indiracol देखिए उत्तरी बिंदु क्या है? indiracol है। ये कहाँ पे है? सियाचिन ग्लेशियर के नज़दीक है और ये लद्दाख के अंदर है। ठीक है, उसके बाद देखिएगा दक्षिणतम बिंदु। दक्षिणतम बिंदु के बाद यदि की जाए तो इसमें दो तरह का प्रश्न आता है कि भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु क्या है? तो ये भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु kanyakumari में है और ये kanyakumari है और ये तमिलनाडु में है।
और दक्षिणतम बिंदु यदि भारत का पूछा जाए, चूंकि ये अंडमान निकोबार भी क्या है, भारत का हिस्सा है, ठीक है, तो ये दक्षिणतम बिंदु यहाँ पर है indirapoint, और ये कहाँ है, Greatnikobar द्वीप समूह में है। आप देखिए मैप के माध्यम से देखिए, इसका पोजीशन यहाँ है, तो इसके लेवल पे तो नहीं है, ये नीचे है। तो इसका मतलब है कि भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है ये indirapoint है और ये Greatnikobar द्वीप समूह में स्थित है। ये कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि indirapoint कहाँ है, तो Greatnikobar में है। और भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु Kanyakumari है। अब दोनों क्वेश्चन बढ़िया से याद रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि अब जैसे देखिएगा इसका अलग सा क्वेश्चन एक देखिएगा, पश्चिमी बिंदु की बात यदि की जाए, पश्चिमी बिंदु की बात यदि की जाए तो ये गुजरात का है Guharmoti, इसका नाम क्या है, Guharmoti, ठीक है। और यदि सुदूरतम पूर्वी बिंदु की बात यदि की जाए तो ये है kivithu, ये अरुणाचल प्रदेश में है। स्वाभाविक है जो राज्य सबसे पूर्वी या पश्चिमी या उत्तरी या दक्षिणी होगा वहीं पर वो बिंदु स्थित होगा। तो सुदूरतम पूर्वी राज्य कौन है, अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश का kivithu है जो क्या है, पूर्वी बिंदु है, और पश्चिमी बिंदु Guharmoti जो गुजरात के अंदर आता है। इसको भी हम लोग एक बार मैप में देख लेते हैं, ठीक है। जैसे देखिएगा यहाँ पर दोनों को देख लीजिए, ये पूर्वी बिंदु देखिएगा, पूर्वी बिंदु यहाँ पर है, ठीक है। ये आपका kivithu कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश के अंदर है। और ये Guharmoti यहाँ पे देखिएगा, यहाँ में, यहाँ पे है, ये पश्चिमी Guharmoti ये कहाँ पे है, गुजरात के अंदर है, ठीक है। क्लियर हो गया। ये चारों बिंदु के बारे में आप बढ़िया से देख लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं कि तमिलनाडु राज्य में अवस्थित Kanyakumari भारत की मुख्य भूमि पर, ठीक है, भारत की मुख्य भूमि पर स्थित दक्षिणतम स्थल है। Kanyakumari केप कोमोरिन यानी भारत का वह स्थान जब बंगाल की खाड़ी, अरब सागर तथा हिंद महासागर आपस में मिलते हैं, उसे Kanyakumari कहा जाता है या Kanyakumari को केप कोमोरिन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि इससे रिलेटेड कौन-कौन से प्रश्न विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। इसको एक बार देख लीजिए, चूंकि आज का वीडियो बहुत ही छोटा होने वाला है, आप इसको बढ़िया से समझ लीजिए, फिर दिक्कत कहीं नहीं आएगा। देखिए भारत का उत्तर सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु कौन है, भारत का यह मुख्य भूमि ऐसा कुछ नहीं पूछा है, ठीक है, सिर्फ पूछा है सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु। उस स्थिति में इसका आंसर क्या हो जाएगा, indirapoint. indirapoint कहाँ है, Greatnikobar द्वीप समूह में है, ठीक है। देखिए उत्तराखंड पीसीएस में, यूपी लोअर सब अ, क्या सबऑर्डिनेट प्री में पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा इसका देखिए एक्सप्लेनेशन भी देख लीजिए, तो एक्सप्लेनेशन आप जानते ही हैं। नेक्स्ट देखिए दूसरा क्वेश्चन, भारत का दक्षिणतम बिंदु क्या है, बिंदु कहाँ है, देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा है, कहाँ है, तो Greatnikobar या बड़ा निकोबार में स्थित है। ये यूपी पीसीएस में भी पूछा गया है ये, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा भारत का सुदूर दक्षिण में इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? सेम क्वेश्चन है, तमिलनाडु, छोटा छोटा निकोबार, बड़ा निकोबार, कार निकोबार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बड़ा निकोबार में स्थित है। ठीक है, उसके बाद देखिए चौथा नंबर का सवाल, भारत के राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी राज्य को इंगित करता है? तो सबसे पूर्वी राज्य हम लोग जैसा कि जान ही रहे हैं, अभी पढ़े हैं कि अरुणाचल प्रदेश है, और सबसे पश्चिमी राज्य क्या है? गुजरात है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं भारत का सुदूर पश्चिम का बिंदु कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से पूर्व है। ये कहाँ से होकर गुजरता है? गुजरात से होकर गुजरता है। ये एमपीपीसीएस में पूछा हुआ है। ठीक है, अब जैसे देखिएगा यहाँ पर हम एक बात और देख ले, भारत के मुख्य भूमि का सुदूरस्थ पश्चिमी बिंदु तेईस दशमलव सात एक तीन उत्तरी अक्षांश तथा अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर पर Guharmoti गुजरात में स्थित है। आप इसको जरूर नोट कर लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा छह नंबर में देखिए, निम्नलिखित प्रमुख भारतीय नगरों में से कौन सा एक सबसे अधिक पूर्व की ओर अवस्थित है? अब यहाँ ऑप्शन के हिसाब से होगा कि सबसे पूर्व की ओर कौन सा स्थित है? हैदराबाद है, भोपाल है, लखनऊ है, बंगलुरु है। तो स्वाभाविक है कि इसमें यदि हम लोग देखेंगे तो ये कौन सा होगा? लखनऊ होगा, जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है। ठीक है, ये I S free में पूछा गया है। ठीक है, अब देखिए सबका यदि एक बार हम लोग इसका देख लें कि कितना कितना देशांतर है, तो अठहत्तर डिग्री उनतीस मिनट पूर्वी देशांतर में हैदराबाद है, भोपाल सतहत्तर डिग्री पूर्वी, सतहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर है भोपाल। उसके बाद लखनऊ की बात यदि की जाए तो इक्यासी डिग्री पूर्वी देशांतर है, और बंगलुरु की बात यदि की जाए तो सतहत्तर डिग्री चालीस मिनट पूर्वी देशांतर में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि भारत का वह कौन सा स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर तथा हिंद महासागर मिलते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Kanyakumari. इसको हम लोग केप कोमोरिन के नाम से भी जानते हैं। देखिए इसके पहले हम लोग इस चीज को पढ़ चुके हैं। ठीक है, चलिए ये कहाँ पे है? ये तमिलनाडु के अंदर स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं।
अब इसमें देखते हैं कि ये जो भारत की मुख्य भूमि है, इस मुख्य भूमि से संबंधित बस इतने ही प्रश्न अब तक पूछे जा चुके हैं। ये झारखंड पीसीएस में पूछा गया है, ठीक है। तो इसके बाद फिर हम नेक्स्ट टॉपिक लेकर आपके समक्ष उपस्थित होंगे। मैं पहले ही बता दिया था कि बहुत ही छोटा टॉपिक है, ठीक है। इसमें अब तक सात प्रश्न पूछे जा चुके हैं, ठीक है। आप इसको एक बार बढ़िया से देख लीजिएगा। बस आज के वीडियो में इतना ही। यदि ये सीरीज आपको अच्छा लग रहा है तो निश्चित रूप से आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। यदि हमारे चैनल में आप नहीं हैं, पहली बार आए हैं, तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए, ठीक है। बस आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।